बहुत बहुत स्वागत है आपका Padhai Karo Online पर। आज की क्लास के माध्यम से देखेंगे। आज की क्लास में हम finally B A B S C B com आपके 1st semester के लिए मैं food nutrition and hygiene का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूँ। ये क्वेश्चन पेपर जो है mgkvp का है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी वाराणसी का है। यही पेपर जो है 2024 के एग्जाम में आयोजित कराया गया था। जैसा कि आपके 2024 का एग्जाम का जो पेपर आपका लगा हुआ है, 6 फरवरी को आपका पेपर लगा हुआ है, इसलिए सभी विद्यार्थी इसका मैं पूरा सोल्यूशन आज कराऊंगा। जो विद्यार्थी अभी तक कुछ भी नहीं तैयार किया हुआ है तो ये पूरा का पूरा तैयार कर लीजिए। जितने भी प्रश्न मैं लेकर आया हूँ आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसलिए सभी प्रश्नों का उत्तर आपको देख लेना है। ये अनिवार्य प्रश्न पत्र के तहत आपका पेपर कराया जाता है, co curricular कोर्स के तहत आपका ये 1st semester में आपका एग्जाम होता है। B A B S C B com आपके 1st semester, आपके थर्ड सेमेस्टर में भी आपका co curricular का कोर्स होता है, उसका भी पेपर जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा आंसर क्यूब बनाकर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर का चलेगा। आज की क्लास में हम देखे ले रहे हैं इसका food nutrition hygiene का क्वेश्चन पेपर, इसका मैं पूरा का पूरा सॉल्व कराने का इस प्रयास करूंगा, जो कहीं ना कहीं आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। सी सी एस यू का भी एग्जाम लगा हुआ है 1-2 फरवरी में, वे भी विद्यार्थी देख के जाएंगे, उनके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा ये पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर। चलेगा, हम प्रश्न को बढ़ेंगे। पेपर आपका mgkvp का सेम इसी तरह आएगा, कोई भी चेंजेस नहीं रहेगा। इसको जो एम आर सीट मिलेगी उसी में आपको जो इसका गोला करने को रहेगा। पूरा पेपर जो रहेगा आपका 100 नंबर का आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर रहेगा। इसके हम पहला प्रश्न की बात करें तो प्रोटीन नाम जो है किस वैज्ञानिक द्वारा जो है प्रस्तावित किया गया बच्चों? प्रोटीन नाम जो है मुल्डर द्वारा प्रस्तावित किया गया, ठीक है। ये जो मुल्डर वैज्ञानिक थे इन्होंने जो है प्रोटीन नाम का प्रतिपादन किया। पहला विकल्प एकदम सही रहेगा मुल्डर। देखिए ये जो पेपर रहता है अनिवार्य प्रश्न पत्र के तहत आपका कराया जाता है नई शिक्षा नीति के अनुसार। ये पेपर जो रहता है अनिवार्य प्रश्न पत्र आपका ऑब्जेक्टिव टाइप ही पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर रहेगा mgkvp का। आपको एम आर सीट मिलेगी, उसी में आपको गोला करना रहेगा। मान लो आपका ये पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है तो आपको एम आर सीट मिलेगी। अब वो एम आर सीट भी मैं आपको इसी साथ में बताते चलूंगा कि किस तरह से आपको भरना है, फिल करना है। देखिए आपको एम आर सीट मिलेगी, उसमें भी आपका पहला क्वेश्चन दिया रहेगा इस तरह से, पहला दिया हुआ, फिर उसी में आपके ए बी सी डी करके ऑप्शन दिए होंगे। अब मान लो पहला ऑप्शन इसमें का ए सही है तो सिंपली ए वाले ऑप्शन को करना क्या है, इसको इस तरह से ब्लैक पेन से आपको इसका गोला कर देना है बस, ठीक है। इसी तरह आपको अपना एम आर सीट भरना है सही सही। पहला ऑप्शन में मुल्डर एकदम सही रहेगा विकल्प। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि प्रोटीन में मुख्य भाग किसका होता है? प्रोटीन में मुख्य भाग जो होता है बच्चों नाइट्रोजन का होता है, नाइट्रोजन का, इसमें का बी विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि माँ के दूध में उपस्थित रहता है, माँ के दूध में बच्चों कोलेस्ट्रम पाया जाता है, पहला विकल्प एकदम सही रहेगा, कोलेस्ट्रम पहला विकल्प लगाइएगा एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हो कि वसा की, वसा के कमी से कौन सा रोग होता है? देखिए वसा की कमी से बच्चों त्वचा संबंधी रोग हो जाते हैं, इसलिए आपको फाइनोडर्मा आपको लगा देना, क्योंकि फाइनोडर्मा जो है वसा संबंधित रोग ही है, इसलिए फाइनोडर्मा इसमें का एकदम सही विकल्प रहेगा।
फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि विटामिन के की खोज कब की गई? विटामिन के की खोज जो है बच्चों कब की गई? यदि हम इसकी बात करें तो ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। चलेगा, इसको भी हम देखते हैं। विटामिन के की यदि हम बात कर ले तो इसकी खोज हुई थी 1912 ईस्वी में। इसमें का जो है डी विकल्प एकदम सही रहेगा। 1912 में जो है विटामिन के की खोज हुई। ये विटामिन के की खोज पूछ लेगा किसने किया है, विटामिन के की खोज पूछेगा किसके, ये विटामिन के की खोज किसने की, तो फंक एक वैज्ञानिक थे। कौन थे? फंक जी एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने जो है विटामिन के की खोज 1912 ईस्वी में की थी। ठीक है, चलेगा अगले प्रश्न पर बढ़ेंगे। ये उससे पहले सभी विद्यार्थियों से निवेदन है कि यदि हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि मैं इस चैनल पर BA bsc के आल सेमेस्टर के एग्जाम की तैयारी कराता हूं, जिसकी मदद से अपने एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों पर भी शेयर कर देना, जिससे वो भी अपने इस पेपर को देख के अपने एग्जाम की तैयारी को और भी मजबूत कर सके। मैंने food nutrition के मैंने काफ़ी यूनिवर्सिटी के पेपर मैंने सोल्व करा दिया है 2024 के एग्जाम के। आप कोई भी पेपर उठाकर एक तैयार कर लेते हो तो गारंटी लेता हूँ पास बिल्कुल हो जाओगे। आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी से अपना कोर्स कर रहे हो जिसमें आपका एग्जाम बाकी है, सी सी एस का हो गया का, mgkvp का, ये दो यूनिवर्सिटी का भी एग्जाम बाकी है, कुछ यूनिवर्सिटी का और भी एग्जाम बाकी है। इसलिए कोई भी पेपर मैंने इसका प्ले लिस्ट जो ऑलरेडी मैंने क्रिएट कर दिया प्ले लिस्ट, आप जाकर कोई भी पेपर उठा के तैयार कर लोगे तो गारंटी लेता हूँ इस पेपर में आप फेल नहीं होगे, अच्छे नंबर से आप पास होके आओगे, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ। फिर छह नंबर क्वेश्चन आपका दिया कि घेंघा रोग जो है किस तत्व की कमी से होता है बच्चों? घेंघा रोग होता है आयोडीन की कमी से। बहुत ईजी प्रश्न सभी के सभी थे, सी ऑप्शन इस, एकदम इसमें का सही रहेगा। कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसके शरीर में प्रतिदिन कितने प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो प्रोटीन की जो आवश्यकता होती है जब बच्चा पैदा होता है तो 10 ग्राम प्रोटीन की प्रतिदिन आवश्यकता होती है। पहला विकल्प लगाइएगा एकदम सही रहेगा। फिर संक्रमण रोग होते हैं, संक्रमण रोग जो बच्चे होते हैं ये वायु द्वारा फैलने से भी होते हैं, जल द्वारा भी होते हैं, संपर्क में आने से भी होते हैं, इसलिए उपयुक्त सभी इसमें का राइट रहेगा। डी ऑप्शन लगाइएगा इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि पाक कला का ज्ञान किसको होना चाहिए? बिल्कुल होम मेकर को होना चाहिए, गराड़ियों को होना चाहिए। इसमें का बी विकल्प एकदम सही। फिर डाइट मीन्स क्या होता है? डाइट मीन्स होता है बैलेंस डाइट, ठीक है, इसमें का जो है संतुलित आहार होगा, सी विकल्प लगाइएगा इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया होगा शरीर में आवश्यक तत्वों की संख्या यानी आवश्यक पोषक तत्वों की संख्या कितनी है बच्चों? छह है। आवश्यक पोषक तत्वों की जो संख्या है सिक्स है, इसमें का जो है सी विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर malnutrition is causes by यानी कुपोषण का कारण क्या है? कुपोषण का कारण जो है बच्चों एक गरिष्ठ भोजन है, रिच फूड जो है यही कुपोषण का कारण है, और ये जो है इसके निवारण है सभी कहीं ना कहीं देखा जाए तो इसमें का जो है गरिष्ठ भोजन ही कुपोषण का कारण है, ठीक है, इसमें का सी विकल्प लगाइएगा। फिर बेरी बेरा रोग, जो बेरी बेरी जो रोग होता है बच्चों किसकी विटामिन की कमी से होता है? विटामिन बी की कमी से होता है, सभी को पता होगा, ठीक है। लेकिन इसमें विटामिन बी दिया नहीं हुआ तो आपको करना क्या है, आपको पहला विकल्प जो दिया हुआ विटामिन बी को जो है थायमीन भी कहा जाता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी को क्या कहते हैं बच्चों? थायमीन कहते हैं। इसलिए विटामिन बी ना दे करके थायमीन दे दिया है, थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन कर दिया है बच्चों के लिए, थोड़ा सा भी घबराना नहीं है। थायमीन वाले पे आपको टिक करके आना है, थायमीन वाले को आपको गोला करके आना है, एकदम सही विकल्प रहेगा बच्चों, ठीक है।
फिर अगला क्वेश्चन आपको दिया कि कैल्शियम का मुख्य स्रोत क्या है? कैल्शियम का मुख्य स्रोत दूध है, सभी को पता होगा, पहला विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि काम के लिए आवश्यक क्या है? काम के लिए आवश्यक होता है ऊर्जा, इसमें का सी विकल्प लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि कुपोषण के लिए उत्तरदायी है। कुपोषण के लिए उत्तरदायी क्या है बच्चों? निर्धनता, मिलावट, अशिक्षा सभी है, इसलिए डी लगाइएगा। ऊपर तो सभी है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो कुपोषण के फैक्टर ही हैं, इसके कारक ही है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि परिवार में सदस्यों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य के लिए जो है, हेल्थ के लिए क्या आवश्यक है? उनके लिए आवश्यक है बच्चों क्या है? इसकी बात करें तो प्रॉपर न्यूट्रिशन आवश्यक है। इसमें जो है उचित पोषण लगाइएगा, बी विकल्प एकदम सही रहेगा, उचित पोषण, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि ये पदार्थ प्रथम खाद्य समूह में आते हैं। कौन से जो है प्रथम खाद्य समूह में आते हैं बच्चों? गेहूं का आटा, रोटी, मक्का, ये सभी आते हैं, इसलिए डी लगाइएगा, एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका कोशियोर कोर जो रोग होता है किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की कमी से होता है बच्चों। इसमें का ए विकल्प एकदम सही रहेगा, प्रोटीन की कमी से जो है कोशियोर कोर रोग होता है, पहला विकल्प एकदम सही। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इसको भी हम देखेंगे कि प्रोटीन के कार्य क्या है बच्चों। प्रोटीन के कार्य जो है शरीर का, का निर्माण करना भी है, शरीर में टूट फूट की मरम्मत भी करता है और शस्त्र चिकित्सक में भी इसका उपयोग होता है, इसलिए डी लगाइएगा, इसमें कभी एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया होगा कि लैक्टोज किसमें पाया जाता है बच्चों? लैक्टोज किसमें पाया जाता है? बिल्कुल दूध में पाया जाता है, बी विकल्प एकदम सही इसमें का। फिर माल्टोज क्या है बच्चों? माल्टोज क्या है? यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। माल्टोज है अंकुरित अनाजों का शक्कर, ठीक है, इसमें का सी विकल्प एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, एक ग्राम वसा कितनी कैलोरी देता है? बिल्कुल बिल्कुल नौ कैलोरी देता है, इसमें का डी विकल्प एकदम सही। एक ग्राम जो वसा होती है बच्चों, एक ग्राम जो फैट होती है वो देती है नाइन कैलोरी, और एक ग्राम है तो कार्बोहाइड्रेट पूछेगा कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट कितनी ऊर्जा देता है, तो देता है चार कैलोरी। एक ग्राम यहाँ से फैट पूछा गया, वसा पूछी गई है, तो एक ग्राम वसा कितनी देती है? नाइन कैलोरी देता है। यदि कार्बोहाइड्रेट पूछ लेगा, कार्बोहाइड्रेट अगर पूछेगा कि एक ग्राम, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट कितनी एनर्जी देता है, तो देता है चार कैलोरी। बिल्कुल भी घबराना नहीं बच्चों, सही करके आना अपने एग्जाम में। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि, कि वसा कैसा भोज्य पदार्थ है? बिल्कुल मिश्रित भोज्य पदार्थ है, इसमें का डी विकल्प एकदम सही। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि ऊर्जा संग्रह का उत्तम स्रोत है, प्रोटीन है, कार्बोज या फिर वसा? वसा, बिल्कुल इसमें का वसा ही ऊर्जा का सर्वोत्तम स्रोत माना गया है, सी विकल्प एकदम सही। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ छब्बीस नंबर, इसको भी देखते चलेंगे कि भ्रूण का जो है गर्भावस्था में मृत्यु का कारण है। भ्रूण में गर्भावस्था, भ्रूण का जो है बच्चों गर्भावस्था में मृत्यु का जो कारण है, कौन से विटामिन इसके लिए जिम्मेदार होता है? वो होता है विटामिन ई। ये प्रजनन शक्ति के लिए होता है, सभी को पता होगा। इसमें का जो है सी वाला विकल्प एकदम सही रहेगा।
फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, सभी को पता होगा, बहुत ही ईजी प्रश्न भी आपका दिया हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि निम्न में से किस विटामिन से नेत्र ज्योत ठीक होती है? तो विटामिन ए की कमी से नेत्र ज्योत ठीक होती है, सभी को पता होगा, बहुत ही वही प्रश्न पूछा गया है, इधर उधर करके पूछ लिया गया है। फिर आयरन प्रचुर मात्रा में मिलता है, फिर पाया जाता है बच्चों नींबू में, आंवला में, फिर संतरा में या फिर यकृत में। बिल्कुल बिल्कुल यकृत इसमें का राइट विकल्प रहेगा, क्योंकि लीवर में जो है अधिक मात्रा में आयरन संचित रहता है, इसमें का डी विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर सोडियम प्राप्त का अच्छा स्रोत है, सोडियम प्राप्त का स्रोत बच्चों नमक है, सभी को पता होगा, बहुत ही ईजी प्रश्न भी आपका है, सी विकल्प एकदम सही। एनीमिया के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं बच्चों? दो प्रकार देखने को मिलते हैं, पहला विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर जल का सूत्र है, बहुत ईजी प्रश्न आया था, एच टू ओ होता है जल का सूत्र, सी विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया होगा कि जल शरीर के तापमान को क्या करता है? कंट्रोल करता है। बिल्कुल बिल्कुल पहला प्रश्न नियंत्रित करता है, जल जो होता है शरीर के तापमान को कंट्रोल यानी नियंत्रित करता है, पहला विकल्प एकदम सही। हमारे शरीर में जल कितने प्रतिशत होता है बच्चों? हमारे शरीर में जो जल होता है वो होता है पैंसठ से सत्तर परसेंट, पैंसठ से सत्तर या फिर आप कह सकते हैं सत्तर से पचहत्तर परसेंट भी होता है, इसलिए आप सी वाला लगाइएगा, एकदम सही रहेगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हो कि कोलेस्ट्रॉल किसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है? ये जो कोलेस्ट्रॉल होता है बच्चों किसमें जो है अधिक मात्रा में पाया जाता है? ये पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, ठीक है। यदि हम इसकी बात करें तो कोलेस्ट्रॉल जो है बच्चों किसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है? ये तो पाया जाता है बच्चों, ये लौह तत्व में पाया जाता है मेरे हिसाब से, इसमें का डी विकल्प एकदम सही होना चाहिए, ठीक है, आयरन एलिमेंट में, ठीक है, इसमें का जो है डी विकल्प सही होना चाहिए। फिर अगले प्रश्न को बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, कोलेस्ट्रॉल जो होता है माँ का प्रथम स्तन दूध होता है, लेकिन ऑप्शन इसमें कोई दिया नहीं हुआ है, तो एक हिसाब से देखा जाए तो विटामिन ए बी तो हो नहीं सकता, खनिज या फिर लौह तत्व हो सकते हैं। खनिज तो एक दूसरा ही चीज़ है, लौह तत्व ही होना चाहिए, क्योंकि लौह तत्व के हिसाब से देखा जाए तो पालक वगैरह होता है, उसमें कोलेस्ट्रॉल देखा जाए तो कोलेस्ट्रॉल होता है रोग प्रतिरोधक क्षमता, ठीक है। अब रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए हिसाब देखा जाए तो पालक वगैरह ही सबसे बेस्ट ठहरता है, इसलिए जो है लौह तत्व इसमें का जो है एकदम राइट होना चाहिए, डी ही विकल्प सही होना चाहिए। चलेगा अगले प्रश्न बढ़ेंगे कि पोषक तत्व जो दूध में नहीं पाया जाता है, बिल्कुल बिल्कुल बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आया है, ये प्रश्न बिल्कुल देखने को मिलेगा। कौन सा ऐसा पोषक तत्व है जो दूध में नहीं पाया जाता? क्योंकि दूध को जो है संपूर्ण आहार कहा गया है बच्चों, लेकिन दूध में क्या नहीं पाया जाता है? बिल्कुल विटामिन प्रोटीन भी पाई जाती है, कैल्शियम भी पाई जाती है, विटामिन ए भी प्रचुर मात्रा में रहता है, लेकिन विटामिन सी जो होती है बच्चों नगड़ होती बिल्कुल भी नहीं पाई जाती, दूध में विटामिन सी बिल्कुल भी नहीं पाई जाती, ये ध्यान रखना है, इसमें का डी विकल्प एकदम सही रहेगा।
फिर मक्खी द्वारा फैलता है बच्चों, क्या फैलता है मक्खी द्वारा? मलेरिया फैलता है, फ्लैग या फिर रेवेज या फिर हैजा, बिल्कुल बिल्कुल हैजा एकदम सही रहेगा इसमें का। कालरा फैलता है मक्खी द्वारा, इसमें का डी विकल्प एकदम सही रहेगा। फिर क्षय रोग किससे फैलता है बच्चों? क्षय रोग किससे फैलता है? बहुत ही महत्वपूर्ण भी आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन है। क्षय रोग जो फैलता है बच्चों जीवाणु द्वारा फैलता है, बैक्टीरिया द्वारा, इसमें का बी विकल्प एकदम सही। अगला क्वेश्चन दिया गया एड्स के लक्षण है, एड्स के लक्षण भार में कमी, ये भी इसका लक्षण है। लंबी अवधि तक हल्का ज्वर, अतिसार की शिकायत, बिल्कुल सभी इसमें के सही है, इसलिए उपरोक्त सभी इसमें का राइट रहेगा। फिर मिड डे मील कार्यक्रम, मिड डे मील कार्यक्रम बच्चों कब लागू हुआ? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भी आपका। मिड डे मील कार्यक्रम बच्चों उन्नीस सौ पंचानवे में लागू हुआ, पहला विकल्प एकदम सही रहेगा इसमें का। मिड डे मील जो कार्यक्रम है बच्चों ये पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को लागू हुआ था, पहला विकल्प एकदम सही रहेगा इसमें का। फिर राष्ट्रीय पोषण नीति का कब अंगीकार की गई, यदि इसकी बात कर ले तो राष्ट्रीय पोषण नीति जो है कब लागू की गई, यदि इसकी हम बात करें तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, ये ला, लागू हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, पहला विकल्प एकदम सही रहेगा इसमें का भी। अगला क्वेश्चन, मधुमेह रोग के लक्षण हैं, बिल्कुल बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका। मधुमेह रोग बताइएगा, बहुमूत्रता, अधिक प्यास लगना, भूख में वृद्धि, बिल्कुल सभी इसमें का इसके लक्षण ही हैं मधुमेह के, डायबिटीज के, इसलिए डी विकल्प एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि उच्च रक्तचाप के लक्षण है, हाई ब्लड प्रेशर के बच्चों सिम्टम्स क्या होते हैं? चक्कर आना, सिर में दर्द, हल्का यानी उल्टी होना, ये सभी इसके लक्षण, इसलिए ये सभी इसमें का डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, ऑल ऑफ these. अतिसार के प्रमुख कारण है, अतिसार के प्रमुख कारण क्या है बच्चों? संक्रमण, विषाक्त जीवाणु भी है, रासायनिक सब यानी केमिकल सब्सटेंस भी कहीं ना कहीं देखा जाए, इसलिए डी लगाइएगा इसमें कभी एकदम सही रहेगा। टीकाकरण एक है, टीकाकरण क्या है बच्चों? प्राकृतिक प्रतिरक्षा या फिर अर्जित प्रतिरक्षा या फिर दोनों, बताइएगा। देखिए टीकाकरण जो होता है बच्चों ये मानवकृत द्वारा है, इसलिए अर्जित प्रतिरक्षा होगी। ये टीकाकरण जो है ये प्राकृतिक और अर्जित ये प्रकार हो सकते हैं, नहीं ठीक है, ये प्रतिरक्षा के प्रकार दोनों हैं, लेकिन ये टीकाकरण बच्चों जो मानव द्वारा ही बनाया गया है टीका, इसलिए जो है अर्जित प्रतिरक्षा ही होगा, प्राकृतिक तो हो ही नहीं सकता, इसलिए इसमें का बी विकल्प एकदम सही रहेगा। बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन को देख के जाना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में बहुत सारे बालक जो है गलत करके आते हैं। टीकाकरण पूछेगा तो ये अर्जित प्रतिरक्षा है। फिर अगला क्वेश्चन दिया कि प्रतिरक्षा के प्रकार, देखा मैंने बोला था ये प्रश्न भी आ गया कि प्रतिरक्षा के प्रकार जो है प्राकृतिक अर्जित दोनों प्रतिरक्षा के प्रकार ही हैं, एक प्राकृतिक है, एक जो मानव के द्वारा जो प्रतिरक्षा दी जाती है टीकाकरण, ठीक है, इसलिए दोनों इसमें के प्रकार है प्रतिरक्षा के, इसलिए सी विकल्प एकदम सही रहेगा इसमें का।
अगला क्वेश्चन दिया कि आहार आयोजन के क्या लाभ है? आहार आयोजन के क्या लाभ है? बिल्कुल बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका है। आहार आयोजन के लाभ सभी है, जैसा कि समय का सदुपयोग भी, धन का सदुपयोग और कार्य का सरलीकरण सभी है, इसलिए इसमें का डी विकल्प एकदम सही रहेगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन एकदम राइट। फिर कार्य का सरलीकरण है, कार्य का सरलीकरण क्या है? वर्क आपका सिंप्लीफिकेशन इज, बिल्कुल इसमें का कार्य को आसान बनाना भी, कार्य को उपयोगी बनाना है भी, कार्य को छोटा बनाना भी, इनमें से कोई नहीं। ये जो होता है सार यानी कार्य का जो सरलीकरण होता है बच्चों, वो होता है कार्य को उपयोगी बनाना, यानी मेक यूजफुल टू वर्क। इसमें का बी विकल्प लगाइएगा, एकदम सही होगा। अगला क्वेश्चन दिया कि इनमें से शिशुओं के लिए मुख्य भोज्य पदार्थ है। शिशुओं के लिए मुख्य भोज्य पदार्थ क्या है? दूध होता है शिशुओं के लिए मुख्य भोज्य पदार्थ, इसमें का सी विकल्प एकदम सही। फिर दूध में लौह नमक की मात्रा पाई जाती है, लौह नमक की मात्रा कितनी पाई जाती है? कम पाई जाती है, ठीक है, कम पाई जाती है, हम नगड़ भी कह सकते हैं, चलेगा नगड़ ना कहिएगा, इसमें कम भी लगा के आइएगा, लेस रहती है, ठीक है। पूरा का पूरा मैंने पेपर सॉल्व करा दिया है, पचास ही क्वेश्चन पूछे गए थे, प्रत्येक प्रश्न आपके दो दो नंबर के हैं, आपके हंड्रेड नंबर आपका पूरा का पूरा प्रश्न पत्र रहेगा mgkvp का। पूरे क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा। मैंने बहुत सारे पेपर सॉल्व कराए, यदि इतने प्रश्न तैयार कर चुके हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाकर आप और दो तीन पेपर उठा के तैयार कर लीजिए, क्योंकि आपके पास समय भी बहुत बाकी है, क्योंकि छः तारीख को आपको पेपर लगा हुआ है और सी सी एस यू का जो है पेपर लगा हुआ है दो तारीख को। इसलिए सभी विद्यार्थी प्ले लिस्ट में बहुत सारे वीडियो पड़े हुए, कोई भी यूनिवर्सिटी का पेपर तैयार कर लो, सिलेबस सेम ही है, सेम ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपके कहीं ना कहीं आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। मैं इतने वीडियो तैयार food nutrition के बना चुका हूँ, यदि आप दो वीडियो तैयार कर लो तो पूरा पेपर हंड्रेड का हंड्रेड नंबर आप सॉल्व करके आओगे, एक भी पेपर आपका छोटे छूटेगा नहीं, पेपर का एक भी क्वेश्चन आपका। वीडियो अच्छा लगा तो दो सौ पर भी शेयर कर देना, जिससे वो भी पेपर देख ले अपना कि कैसा आया था mgkvp का, और वो भी इस पेपर से तैयार करके अपने एग्जाम में food nutrition के पेपर में अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकें, क्योंकि अनिवार्य प्रश्न पत्र इसमें पास होना बहुत ही जरूरी रहता है बच्चों। तैंतीस नंबर इसमें आपको पास होना बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है, तैंतीस नंबर आपको बिल्कुल गेन करना ही रहता है सौ में से, ठीक है। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.